हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का total box office collection में। आज हम बात करने वाले हैं फिल्म gadar 2 के बारे में। तो दोस्तों, इस फिल्म के बारे में कुछ नए अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम यहाँ हर रोज आपके फेवरेट स्टार्स और उनकी आने वाली नई मूवी से जुड़ी जानकारियां लाते रहते हैं। तो हमारी मेहनत के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो जरूर बनता है। फिल्म gadar 2 में इंदौर के 200 नौजवान नजर आने वाले हैं। ये सभी इंदौर फिजिकल एकेडमी से इंदौर में रहकर भारतीय सेना की तैयारी कर रहे हैं। पहले शूट के लिए 200 में से अभी बासठ जवान फिल्म की शूटिंग के लिए गए हैं। फिल्म की शूटिंग महाराष्ट्र के अहमदनगर में चल रही है, जो 22 दिन चलेगी। ये सभी नौजवान फिल्म में भारतीय सेना के जवान के रोल में हैं। फिल्म में अभी भारत पाकिस्तान के बीच जंग का सीन फिल्माया जा रहा है और फायरिंग के साथ तोप गोले चल रहे हैं। इंदौर के जवान दुश्मन सेना को करारा जवाब देते हैं। जय हिंद, भारत माता की जय, ये बोलकर पाकिस्तान सेना के एक एक जवान को चुन चुन कर मार गिराते हैं। फिल्म में सैनिकों का रोल कर रहे सभी जवान मजदूर किसानों के बेटे हैं। 20 साल बाद भारत पाकिस्तान के बीच फिर हुई जंग इस बार प्यार को पाने के लिए नहीं, बल्कि सेना के जवान को बचाने को लेकर होगी। जानकारी के अनुसार फिल्म में तारा सिंह यानी कि sunny deol का बेटा जीते, जो कि utkarsh sharma है, वह सेना के जवान के रोल में है। युद्ध के बीच बेटे की जान बचाने के लिए sunny deol पाकिस्तान की सरहद पार कराता है। फिल्म gadar 2 में भारत पाकिस्तान की लड़ाई को प्रमुखता से दर्शाया जा रहा है। पहली फिल्म में तारा और सकीना की लव स्टोरी थी, लेकिन इस बार तारा अपने लड़के की जान बचाने के लिए पाकिस्तान जाएगा। सेना में अफसर का किरदार निभा रहे इंदौर के जितेंद्र पोरवाल ने बताया कि एक साल पहले फिल्म के डायरेक्टर anil sharma और उनकी टीम के साथ महू से कर्नल मिलने आए थे। उनका कहना था कि आपके यहाँ सेना की तैयारी कर रहे सभी लड़के बहुत ही जोशीले व फुर्तीले हैं। सोशल मीडिया पर वीडियो देखकर जवानों के बारे में पता चला और फिल्म की शूटिंग के लिए 200 लड़कों को लेने की बात हुई। जितेंद्र खुद सेना में 3 बार क्वालिफाई कर चुके हैं। तो दोस्तों, अब आप हमें बताइए कि आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं फिल्म gadar 2 को लेकर, और आपको क्या लगता है कि इस बार लव स्टोरी नहीं है लेकिन तारा सिंह अपने बच्चे की जान के लिए पाकिस्तान जाएगा, तो आपको क्या लगता है कि ये फिल्म पहली वाली गदर का रिकॉर्ड तोड़ पाएगी या नहीं? हमें ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। और ऐसी ही वीडियोस के लिए हमारे channel total box office collection को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।